ओम महालक्ष्मय नमो नमः। महाशिवरात्रि पर रात के चार प्रहर में शिव आराधना का महत्व, साथ ही जानेंगे शुभ मुहूर्त। दोस्तों, आज महाशिवरात्रि का त्योहार है। हिंदू पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। शिवरात्रि पर चार प्रहर में चार बार पूजन का विधान आता है, इसलिए चार बार रुद्राभिषेक भी संपन्न करना चाहिए। महाशिवरात्रि पर आज कई शुभ योग के साथ ग्रहों का संयोग भी बना है। महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था। इस कारण से हर साल महाशिवरात्रि का त्योहार बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। महाशिवरात्रि पर शिवलिंग पर दूध, दही, गंगा जल, घी और बेलपत्र से शिवजी का अभिषेक किया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार महाशिवरात्रि पर व्रत और पूजा पाठ करने से सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी होती है। महाशिवरात्रि पर रात्रि के चार प्रहर की पूजा का विशेष महत्व होता है। शिवजी को भोलेनाथ इसलिए कहा जाता है क्योंकि वे बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं। करुणा उनके हृदय से निकलती है। ऐसे में शुद्ध मन और पूरे विधि विधान से उनकी पूजा निश्चित रूप से फल देती है। सुबह स्नान के बाद भगवान शिव की पूजा के लिए पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठे। घर के देवालय या किसी शिवालय में जाकर गंगा या पवित्र जल से जलधारा अर्पित करें। दूध, जल, शहद, घी, शक्कर, बेलपत्र, धतूरे से भगवान शिव का अभिषेक करें। भगवान शिव के साथ शिव परिवार का फूल, गुड़, जनेऊ, चंदन, रोली, कपूर से पूजन करे। शिव स्तोत्रों और शिव चालीसा का पाठ करे, व्रत रखे और सच्चे दिल से अपनी मनोकामना के लिए उपासना करे। शिवरात्रि पर चार प्रहर में चार बार पूजन का विधान आता है, इसलिए चार बार रुद्राभिषेक भी संपन्न करना चाहिए। पहले प्रहर में दूध से शिव के ईशान स्वरूप का, दूसरे प्रहर में दही से अघोर स्वरूप का, तीसरे प्रहर से घी से वामदेव रूप का और चौथे प्रहर में शहद से सद्योजात स्वरूप का अभिषेक कर पूजन करना चाहिए। यदि कन्याएं चार बार पूजन न कर सके तो पहले प्रहर में एक बार तो पूजन अवश्य ही करे।
महाशिवरात्रि की रात महासिद्धिदायिनी होती है, इसलिए इस समय किए गए दान और शिवलिंग की पूजा व स्थापना का फल निश्चित रूप से मिलता है। महाशिवरात्रि 2023 पर कई शुभ संयोग बन रहे हैं। महाशिवरात्रि के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग शाम पाँच बजकर बयालीस मिनट से अगले दिन प्रातः सात बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। 18 फरवरी को रात्रि सात बजकर पैंतीस मिनट से वरियान योग प्रारंभ होगा, जो अगले दिन दोपहर तीन बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। महाशिवरात्रि पारण मुहूर्त 19 फरवरी सुबह छह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट तक। चार प्रहर के महाशिवरात्रि पूजा मुहूर्त। रात्रि प्रथम प्रहर 18 फरवरी शाम छह बजकर इक्कीस मिनट से रात नौ बजकर इकतीस मिनट तक। रात्रि द्वितीय प्रहर 18 फरवरी रात नौ बजकर इकतीस मिनट से रात्रि बारह बजकर इकतालीस मिनट तक। रात्रि तृतीय प्रहर 19 फरवरी की रात बारह बजकर बयालीस मिनट से तीन बजकर इक्यावन मिनट तक। रात्रि चतुर्थ प्रहर मध्यरात्रि के बाद तीन बजकर बावन मिनट से सुबह सात बजकर इकतीस मिनट तक। जय भोलेनाथ। धन्यवाद।